तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में मैं आपसे BA Urdu Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि BA Urdu Course क्या होता है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, इसका कोर्स ड्यूरेशन क्या है, Eligibility क्राइटेरिया और जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BA Urdu का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको कौन सी जॉब मिल सकती है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे BA Urdu Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको यह जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is BA Urdu course, यानी BA Urdu Course आखिर क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि BA Urdu एक अंडर ग्रेजुएशन कोर्स है और इस कोर्स को आप 12th की क्लास को पास करने के बाद करते हो। अगर आप उर्दू की लैंग्वेज में इंटरेस्ट रखते हो और आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज चाहिए उर्दू के क्षेत्र में और आप अपनी नॉलेज को उर्दू के क्षेत्र में बढ़ाना चाहते हो तो BA Urdu का कोर्स आपके लिए एक बेहद अच्छा बेनिफिट दे सकता है। इस कोर्स में आपको नॉवेल्स, पोइट्री और ग्रामर आपको काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ने को मिल जाएगी। अभी मैं आपसे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जय कोर्स कितने वर्ष का कोर्स है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जय कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है और इसमें आपको सेमेस्टर सिस्टम के बेस पर आपको पढ़ाया जाता है। अभी मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BA Urdu का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको कौन सी जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, आप उर्दू के टीचर बन सकते हो, आप स्कूल में जाकर बच्चों को उर्दू पढ़ा सकते हो, आप राइटर बन सकते हो, जहां तक आप रिपोर्टर भी बन सकते हो, आप कंटेंट राइटर बन सकते हो, आप अच्छे-अच्छे जो आर्टिकल्स होते हैं वह उर्दू में लिख सकते हो। अभी भी आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि BA Urdu में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो स्क्रीन पर आपके सामने जो सब्जेक्ट्स हैं वो डिस्प्ले हो रहे हैं। तो कुछ इस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। कई कॉलेजेस में कुछ सब्जेक्ट्स डिफरेंट हो सकते हैं। इसके साथ और भी कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं। अभी मैं आपसे Eligibility और Admission प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BA Urdu में Admission लेना चाहते हो तो आप किस प्रकार से Admission ले सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों आपको जो 12th की क्लास है वो आपको पास करनी होगी। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करने के बाद ही आपको BA Urdu Course में Admission मिल जाएगा।
अगर आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं देना फिर भी आप डायरेक्ट कॉलेज में Admission ले सकते हो। कई प्राइवेट कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो विदाउट एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको डायरेक्ट कॉलेज में Admission दे देते हैं, तो यह सिर्फ कॉलेज के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो दोस्तों Iss video mai मैंने आपसे BA Urdu Course के बारे में आपसे मैंने डिस्कस किया है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।